दो टुएल यानी नर्ग का दर्वाजा यहाँ जगह तुर्क मेनिस्तान के दर्वाजे गाम मिश्ती थे धर्ती में बनाया गड़ा और उस गड़े में धदकती आग यहाँ पिछले 50 सालों से इसे जल रही है दुनिया इस नर्ग के दर्वाजे के नाम से जानती है कारा करम रेगिस्तान में बनाया बिसाल गड़ा दरसल जमीन के अंदर प्राकृतिक गड़ के बिस्पोर्ट से बना था अनाई से गतर में सोईवीत के बिग्यानिक इस डजट एरिया में तिल और गईस की खोज करने आये थे उन्होंने दर्वेजे गाम इस्तिती जगह को ड्रीलिंग के लिए चुना लेकिन ड्रीलिंग शुरू करने के खुछ समय बाद ही यहाँ जगह ठाग गई और यहाँ दो सतीस फीट चाउड़ा 65 फिट गारा गड़ा बन गया इस दूर गटना में कोई जनहान तो नहीं हुई लेकिन इस क्रियेटर से बहुत ज़्यादा मात्रा मिथेन गईस निकलने लगी इसलिए इस गईस को बाहर निकलने से रोकना जरूरी था इसके लिए बैग्यानी के पास दो ही विकल्प थे या तो इस गड़े को बंद कर दिया जाए या मिथेन गयस को जला दिया जाए पहला तरीका बहुत ही खर्चिला और समय लगने वाला था इसलिए बैग्यानी को ने दूसरा तरीका अपना या और इस क्रियेटर में आग लगा दी उनका सोचना था कि कुछ ही दिनों वे सारी मिथेन गयस जल जाएगी और आग अपने आप ही बुझ जाएगी लेकिन बैग्यानी को का या अंदाजा बिलकुली गलत निकला तब से आज तक आग धदक रही है इस बास से अंदाजा लगा सकते हैं कि हुझ जगापन मिथेन गयस का कितना बड़ा भंडार है तो वीडियो कैसा लाए कमेंट में जरूर होता है और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दूर करें